हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रवि और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Ravi study GK पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए 10 मिनट शो में charchit mahilayen 2024 इस टॉपिक से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट 40 क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये 10 मिनट में मैं आपको 40 क्वेश्चन करवाऊँगा और जितने भी क्वेश्चन है ना, ये सभी क्वेश्चन आपके लिए क्विक रिवीजन वाला फॉर्मेट रहने वाला है। अगर आपको डिटेल वीडियो देखना है तो मेरे चैनल पे डिटेल वीडियो भी अवेलेबल है चर्चित महिला का, और चर्चित महिला का जो मैराथन वीडियो है वो भी अवेलेबल है। लेकिन ये 10 मिनट शो है, ये अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए रहने वाली है। एक तरह से आपका क्विक रिवीजन होने वाला है एग्जाम से पहले। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पेरिस पैरालंपिक गेम्स 2024 में अवनी लेखरा ने कौन सा पदक जीता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्वर्ण पदक जीता है, यानी कि गोल्ड मेडल जीता है पेरिस पैरालंपिक गेम्स 2024 में अवनी लेखरा ने। एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, ये आप फोटो देखिए अवनी लेखरा जी की, और आपको बताना चाहता हूँ कि एडिशनल फैक्ट कि जो अवनी लेखरा है ना, ये राजस्थान राज्य की हैं और शूटिंग खेल से इनका संबंधित है। और फ्रेंड्स, आपको मैं एक एडिशनल फैक्ट और भी बताना चाहता हूँ कि जो अवनी लेखरा है, इन्होंने इससे पिछला वाला जो पैरालंपिक गेम्स हुआ था टोक्यो में 2021 में, उसमें भी गोल्ड जीता था। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अगस्त 2024 में किसने पेरिस ओलंपिक में 50 किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती के फाइनल में अयोग्य घोषित होने के बाद कुश्ती से संन्यास की घोषणा कर दी है? राइट आंसर हो जाएगा option A, Vinesh Phogat. Friends, ये आप फोटो देखिए विनेश फोगाट जी की, और आपको बताना चाहता हूँ कि ये हरियाणा राज्य की हैं, कुश्ती खेल से संबंधित है। और इनके साथ में एक ट्रेजेडी हो गई पेरिस ओलंपिक में। पेरिस ओलंपिक में ट्रेजेडी ये हुई फ्रेंड्स कि इनका ना गोल्ड पक्का था, लेकिन क्या हुआ, फाइनल से पहले इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। रीज़न ये बताया गया कि इनका वजन ना 100 ग्राम बढ़ गया हुआ है, इस वजह से इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया और इन्होंने बाद में संन्यास ले लिया। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किसे संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी की नई अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रीति सूदन। आपको बताना चाहता हूँ प्रीति सूदन जो हैं यूपीएससी की नई अध्यक्ष बनी हैं। अगला क्वेश्चन, एग्जाम के लिए आप डबल स्टार मार्क कर सकते हो इसको। जुलाई 2024 में फ्रांस के शीर्ष नागरिक पुरस्कार Chevalier de la Legion d'Honneur, जिसे कि Knight of the Legion of Honour भी बोलते हैं, इसे किसे सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए, रोशनी नादर मल्होत्रा। ये नाम आपको ध्यान रखना है। रोशनी नादर मल्होत्रा को फ्रांस का जो सर्व सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, जिसका नाम है Chevalier de la Legion d'Honneur, जिसे कि Knight of the Legion of Honour भी कहते हैं, इससे सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, 71वीं मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्रिस्टीना पिस्कोवा। कहाँ की है ये? चेक गणराज्य की। क्रिस्टीना पिस्कोवा जो कि चेक गणराज्य की हैं, इनको मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब से सम्मानित किया गया है।
नेक्स्ट है, अगस्त 2024 में किसे फिजी सरकार द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान companion of the order of Fiji से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी द्रौपदी मुर्मू। और आपको बताना चाहता हूँ द्रौपदी मुर्मू हमारे देश की राष्ट्रपति हैं, पंद्रहवीं नंबर की ये महिला राष्ट्रपति हैं। और इसी के साथ आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि हमारे देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति भी हैं जो कि है संथाल जनजाति से है। नेक्स्ट है, डीबीएस ग्रुप होल्डिंग्स ने किस महिला किस किसे पहली महिला सीईओ नियुक्त किया है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी तान शू शान। तान सू शान जो हैं ये डीबीएस ग्रुप होल्डिंग्स की पहली महिला सीईओ बनी हैं। देखो फ्रेंड्स, आपको बताना चाहता हूँ 40 क्वेश्चन आपको करवाऊंगा, छोटी सी वीडियो है लेकिन यकीन मानिए इसमें 30 से ज़्यादा क्वेश्चन ऐसे मैंने रखे हैं जिनके ना काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं एग्जाम में डायरेक्टली आने के। नेक्स्ट है, नॉर्वे शतरंज टूर्नामेंट 2024 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाता है ऑप्शन ए आर वैशाली ने नॉर्वे शतरंज टूर्नामेंट 2024 में महिला एकल का खिताब अपने नाम करा है। नेक्स्ट है, सतहत्तरवें बाफ्टा अवार्ड्स 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसने जीता है? राइट आंसर हो जाएगा option C Emma Stone. Emma Stone ने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता सतहत्तरवें बाफ्टा अवार्ड्स 2024 में। ये आप इनकी फ़ोटो देखिए। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस भारतीय को विटली गोल्ड पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पूर्णिमा देवी बर्मन। पूर्णिमा पूर्णिमा देवी बर्मन को विटली गोल्ड पुरस्कार से सम्मानित किया गया 2024 में। अगला क्वेश्चन है, मई 2024 में किसे संयुक्त राष्ट्र के प्रतिष्ठित military gender advocate of the year पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राधिका सेन। राधिका सेन को military gender advocate of the year पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत की किस महिला को यूनाइटेड किंगडम के राजा चार्ल्स तृतीय द्वारा अमल क्लूनी महिला सशक्तिकरण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए आरती। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अगस्त 2024 में किस देश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने लगातार 15 साल से सत्ता में रहने के बाद अचानक अपने पद से इस्तीफा दे दिया और देश छोड़ दिया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बांग्लादेश। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और देश को छोड़ दिया। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2024 में अमेरिका के राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार बनने वाली पहली अश्वेत और पहली दक्षिण एशियाई महिला कौन बनी है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी कमला हैरिस। और आपको बताना चाहता हूँ एक फैक्ट आपको कि जो कमला हैरिस है ना, ये भारतीय मूल की हैं। अब आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाएगा कि अगर भारतीय मूल की हैं तो बताओ किस राज्य से इनका संबंध है। राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Academy of motion picture arts and science यानी कि AMPS के अध्यक्ष पद पर किसे चुना गया है? राइट आंसर हो जाएगा option A Janet Yang. Janet Yang को academy of motion picture arts and science यानी कि AMPS के अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, जुलाई 2024 में भरतनाट्यम कलाकार जिनका नाम है यामिनी कृष्णमूर्ति का चौरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। इन्हें किस वर्ष पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था? देखो फ्रेंड्स, आपको बताना चाहता हूँ, पद्म पुरस्कार के ना तीन टाइप होते हैं, ठीक है। पद्म पुरस्कार का सबसे बड़ा जो सबसे ऊंचा होता है वो होता है पद्म विभूषण, इसके बाद पद्म भूषण आता है, उसके बाद आता है पद्मश्री। तो पूछा गया है कि यामिनी कृष्णमूर्ति को पद्म विभूषण से कब सम्मानित किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2016 में। नेक्स्ट है हमारा question, multi commodity exchange MCX के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा option B Praveena Rai. Praveena Rai MCX की नई एमडी और सीईओ बनी हैं। नेक्स्ट है, किस देश ने फतेमेह मोहजेरानी को पहली महिला सरकारी प्रवक्ता नियुक्त किया है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी ईरान। ईरान देश ने फतेमेह मोहजेरानी को पहली महिला सरकारी प्रवक्ता नियुक्त किया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसे नैसकॉम के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिंधु गंगाधरन। ये आप इनकी फ़ोटो देखिए, सिंधु गंगाधरन की, इनको नैसकॉम का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, आठवें फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2024 के लिए सहायक रेफरी नियुक्त होने वाली रियो हलांगधर भारत के किस राज्य से हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मेघालय। इसको भी आप एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। फ्रेंड्स, ये जो टॉपिक आपको करवा रहा हूँ ना, चर्चित महिलाएं, जिसे कि फेमस वुमेन इन न्यूज़ भी बोलते हैं, इस टॉपिक से ना हर एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं आपके लिए टॉपिक लेकर आ गया हूँ टेन मिनट शो में। और अगर आपको मेरा टेन मिनट शो पसंद आ रहा है ना, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कॉमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ना अगला वीडियो कौन सा चाहिए टेन मिनट शो में, वो आपके लिए मैं ज़रूर लेकर आऊँगा। तो आप शाम को ना सात बजे टेन मिनट शो ज़रूर देखना, मेरे चैनल पे हर दिन वीडियो आती है टेन मिनट शो की सात बजे सात बजे। अगला क्वेश्चन, अगस्त 2024 में किस देश की विदेश मंत्री आरजू राणा देउबा पाँच दिवसीय भारत की यात्रा पर आई? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए नेपाल। या आप इनकी फ़ोटो देखिए। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दीप्ति उमा शंकर को भारत के राष्ट्रपति के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अगस्त 2024 में किसे नया स्वास्थ्य सचिव नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी पुण्य सलीला श्रीवास्तव को नया स्वास्थ्य सचिव नियुक्त किया गया है।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2024। देखो फ्रेंड्स, आपको बताना चाहता हूँ कि जो सत्तरवां फिल्म पुरस्कार 2024 है ना, एक्चुअल में ये 2022 का है, ठीक है, जो कि 2024 में मिला है, ठीक है। तो पूछा गया है हमें किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म के पुरस्कार के लिए चुना गया है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आट्टम फिल्म को, जो कि मलयालम फिल्म है, ठीक है। अट्टम फिल्म जो कि मलयालम है, इसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला। अब आप ये बोलोगे सर ये तो टॉपिक चर्चित महिला का है, तो महिला की बात कहाँ पे हुई? तो फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट पॉइंट में होगी ना। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब किसे मिला एग्जाम में पूछा जाएगा, नित्या मेनन को मिला है और मानसी पारेख को मिला है, दोनों नाम आपको ध्यान रखने हैं। इसी के साथ सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब मिला है ऋषभ शेट्टी को कंतारा फिल्म के लिए। अगला क्वेश्चन है हमारा, जिसके एग्जाम में आने के डायरेक्ट चांसेस हैं। अगस्त 2024 में कौन थाईलैंड की सबसे युवा प्रधानमंत्री बनी है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का option B Paetongtarn Shinawatra. Paetongtarn Shinawatra जो हैं ये थाईलैंड की सबसे युवा प्रधानमंत्री बनी हैं। अगला क्वेश्चन है, जुलाई 2024 में दुनिया की पहली मिस एआई का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी कैंजा लेली। अगला क्वेश्चन, किसे पेरिस ओलंपिक 2024 के समापन समारोह के लिए भारतीय ध्वजवाहक के रूप में नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी ए और बी दोनों। पुरुषों में पीआर श्रीजेश हैं, महिला में मनु भाकर, ठीक है, मनु भाकर, ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन, आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है ये। पेरिस ओलंपिक 2024 में किसने महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल फाइनल में भारत के लिए पहला पदक जीता है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी मनु भाकर। मनु भाकर ने भारत के लिए पहला पदक जीता। कौन सा पदक जीता? ब्रॉन्ज मेडल जीता, यानी कि कांस्य पदक जीता है पेरिस ओलंपिक 2024 में, ठीक है। भारत को पहला पदक इन्होंने ही दिलाया। किस खेल से हैं ये? शूटिंग खेल से हैं। किस राज्य की हैं? हरियाणा राज्य की हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। वर्ष 2024 में फ्रांस की रोटेक्स चैलेंज इंटरनेशनल ट्रॉफी में रेस जीतने वाली दुनिया की पहली महिला रेसर कौन बनी है? राइट आंसर हो जाएगा option C Atika Mir. Next है हमारा क्वेश्चन, जुलाई 2024 में लगातार सात बार बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए निर्मला सीतारमन जी। या आप इनकी फ़ोटो देखिए निर्मला सीतारमन जी की। अगला क्वेश्चन है हमारा, जुलाई 2024 में कौन स्मृति मंधाना को पीछे छोड़कर भारत की ओर से महिला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक रन बनाने वाली खिलाड़ी बन गई हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हरमनप्रीत कौर। तो फ्रेंड्स ये देखिए हरमनप्रीत कौर की फ़ोटो, पंजाब से हैं ये। सियाचिन ग्लेशियर में परिचालनात्मक रूप से तैनात होने वाली सेना वायु रक्षा कोर की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी सुप्रीता सीटी।
अगला क्वेश्चन है हमारा, जुलाई 2024 में एशियाई पैरालंपिक समिति यानी कि एपीसी ने किसे दक्षिण एशिया के लिए उप क्षेत्रीय प्रतिनिधि नियुक्त किया है? राइट आंसर हो जाएगा option A Deepa Malik. Next है हमारा क्वेश्चन, जुलाई 2024 में कौन दूसरे कार्यकाल के लिए यूरोपीय संसद की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला बन गई हैं? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी रॉबर्टा मैथसोला। ये नाम आपको ध्यान रखना है, दूसरे कार्यकाल के लिए यूरोपीय संसद की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला बनी है। अगला क्वेश्चन, जुलाई 2024 में किसे फिर से दो साल के विस्तार के साथ वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी। अगला क्वेश्चन है हमारा, जुलाई 2024 में मानवी मधु कश्यप किस राज्य की पहली ट्रांसजेंडर सब इंस्पेक्टर बनी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बिहार। बिहार राज्य की पहली ट्रांसजेंडर सब इंस्पेक्टर बनी है मानवी मधु कश्यप। विंबलडन ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बारबोरा क्रेजिसिकोवा। ये नाम आपको ध्यान रखना है, इन्होंने विंबलडन ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब अपने नाम करा। किन भारतीय खिलाड़ियों को पेरिस ओलंपिक 2024 के उद्घाटन समारोह के लिए महिला और पुरुष ध्वजवाहक के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी, बी और सी दोनों। पीवी सिंधु को महिलाओं में और अचंता शरत कमल को पुरुषों में ध्वजवाहक नियुक्त किया गया है। पीवी सिंधु बैडमिंटन खेल से संबंधित हैं और इसी के साथ शरत कमल अचंता टेबल टेनिस खेल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत की महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की नई मंत्री कौन बनी है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी अन्नपूर्णा देवी। ये नाम आपको याद रखना है, भारत के महिला एवं बाल विकास मंत्री मंत्रालय की नई मंत्री बनी है अन्नपूर्णा देवी। स्मृति ईरानी का इन्होंने स्थान लिया है। अगला क्वेश्चन है, जून 2024 में कौन भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट बनी है? राइट आंसर हो जाएगा option B Anamika B Rajeev. तो फ्रेंड्स ये आपको मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट 40 क्वेश्चन करवा दिया आज की वीडियो में। और डेली current affairs पढ़ने के लिए आपको current affairs by Ravi YouTube channel पे आना है। डेली current affairs की बेस्ट क्लास आती है पूरे यूट्यूब पे, ठीक है। आप एक बार क्लास लेके देखना, आपको फ़र्क दिख जाएगा, ठीक है। और इसी के साथ आपके लिए एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। पहले ना देखो फ्रेंड्स, वीडियो हमारी कंप्लीट हो गई है, दो क्वेश्चन का आपके लिए टेस्ट भी है और आपको लास्ट में ना बताऊंगा कि आप हमारी ई बुक्स को कैसे बाय कर सकते हो और मोबाइल एप्लीकेशन को कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप दो क्वेश्चन का टेस्ट लगा लीजिए। तो पहला क्वेश्चन है, पेरिस ओलंपिक गेम्स 2024 में अवनी लेखरा ने कौन सा पदक जीता? चार ऑप्शन है, दूसरा है पेरिस ओलंपिक 2024 में किसने महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल फाइनल में भारत के लिए पहला पदक जीता है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। जो भी स्टूडेंट्स राइट आंसर देंगे उनके कमेंट को मैं हार्ट कर दूंगा ताकि बाकी बच्चों को भी पता लग जाए कि राइट आंसर क्या है। तो आपने कमेंट ज़रूर करना है, ठीक है, राइट आंसर क्या है इस दोनों क्वेश्चन का, ठीक है। तो वीडियो कंप्लीट हो गई है। www.ravibooks.pdf.com पे आप विजिट करना है। यहाँ पे आपको हमारी current affairs, polity, history, geography हर सब्जेक्ट की ई बुक मिल जाती है। कम टाइम में आप किसी भी exam की तैयारी कर सकते हो मेरी eBook के द्वारा। बेस्ट क्वालिटी का मैंने eBook बनाया आप सभी के लिए। Current affairs, polity, history, GS सबकी मिल जाती है आपको ई बुक्स। मोबाइल एप्लीकेशन जरूर इंस्टॉल करना। जो मैं आपको डेली current affairs पढ़ाता हूँ ना, वहाँ पे इसका टेस्ट आप लगा सकते हो, ठीक है, फ्री में। बाकी आपको बहुत कुछ मिलने वाला है जल्दी हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पे, तो इसे आप इंस्टॉल कर लीजिए। आपको अगला टॉपिक कौन सा चाहिए चर्चित 10 मिनट शो में, मुझे ज़रूर बताना, मैं आपके लिए वो वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। और आपको डेली शाम को 7 बजे ज़रूर आना है 10 मिनट शो देखने के लिए, जिसमें कि आपको current affairs और जीएस पढ़ाया जाएगा सिर्फ 10 मिनट में। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.